आखिर दिल्ली से पर्ची आ ही गई और भजनलाल शर्मा जी का मंत्रिमंडल ने आज शपथ ली है। 22 माननीय मंत्रीगण ने शपथ ली है आज। मैं उनको मेरी ओर से बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूं। आज हमने देखा कि राजस्थान में संविधान की मर्यादाओं को तार तार किया गया, चुनाव आयोग को ठेंगा दिखाया गया और भारतीय जनता पार्टी का अहंकार सातवें आसमान पर चढ़ करके बोल रहा था। जब शपथ ग्रहण समारोह चल रहा था, हम देख रहे थे कि सुरेंद्र पाल टीटी जो श्री करणपुर विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं, पांच तारीख को उनकी वोटिंग है, उनको चलते चुनाव में आदर्श आचार संहिता के बीच में मंत्री पद की शपथ दिला करके भारतीय जनता पार्टी ने श्री करणपुर के मतदाताओं को लुभाने का एक जो कुप्रयास किया है, हम सब लोग इसकी निंदा करते हैं। भारतीय जनता पार्टी न संविधान को मानती है, न चुनाव आयोग को मानती है और ये चुनाव आयोग के जो नया कानून उन्होंने पारित कराया है, जिससे सीजीआई को बाहर निकाला गया है, उसका नमूना आपने आज हम सबको देखने को मिला है कि शुरुआत ही उन्होंने इस तरीके से कर दी है कि आने वाले समय में जो शंकाएं पूरे देश में जाहिर की जा रही हैं कि चुनाव होंगे कि नहीं होंगे, वो चीज आज हमको देखने को मिल रही है कि किस प्रकार से चलते चुनाव में पांच तारीख का इंतजार नहीं किया और मतदाताओं को प्रभावित कर कर उन्होंने संविधान को एक कोने में रख दिया और कानून इनके लिए कुछ नहीं है, चुनाव आयोग इनके लिए कुछ नहीं है, उनको मंत्री पद की शपथ दिलाई है। मैं समझता हूं फिर भी कुछ भी कर ले भारतीय जनता पार्टी, कितना भी जतन कर ले, श्री करणपुर में मतदाताओं ने श्री गुरु स्वर्गीय गुरमीत सिंह कुन्नर जी के सच्ची श्रद्धांजलि देने का मन बना लिया है। उनका जो योगदान, उनका जो प्यार, प्रेम, सेवाएं हैं, उनको देखते हुए और कांग्रेस पार्टी की रीति नीति और कांग्रेस पार्टी की पिछली सरकार के काम, योजनाएं, उन सब से प्रभावित होकर के वहां की जनता श्री करणपुर से रूपेंद्र सिंह कुन्नर को पांच तारीख को भारी संख्या में मत देकर के चुनाव जिताएगी। और।